Hello friend, welcome to Graphic Nest. Friend, मैं जो आज की वीडियो है वो CorelDRAW पर है और फ्रेंड इस वीडियो में मैं बताऊंगा किस तरीके से आप वॉल क्लॉक को CorelDRAW में क्रिएट करते हैं। सो फ्रेंड, ये वीडियो बड़े ध्यान से देखिएगा, इसके बहुत ही ईजी स्टेप्स है और इसमें कुछ ट्रिक्स है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो फ्रेंड, जब आप क्लॉक क्रिएट करते हैं तो उसमें सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि आप उसकी मिनट्स और आवर्स की जो लाइंस होती है वो किस तरीके से क्रिएट करेंगे और किस तरीके से रोटेट करेंगे। सो फ्रेंड, मैं स्टार्ट करता हूँ। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले इसका कोई साइज़ लेना है, ठीक है। तो मैं साइज़ अभी यहीं से ले लेता हूँ, simple control C control V और सिंपल इसी की इसी के आउटलाइन ले लेता हूँ। आप इस साइज़ को छोटा बड़ा रख सकते हैं, अपने आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसका साइज़ आप ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से स्नैपिंग ऑन रखनी है, ठीक है। ये आपके आपके लिए बहुत बेनिफिट हो जाएगी। तो स्नैपिंग का बेनिफिट ये होगा कि आप इसकी सेंटर आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, आप जब इसमें जाएंगे देखें अपने आप सेंटर आपको शो कर देगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसकी लाइन क्रिएट करेंगे, ये आवर्स और मिनट्स की लाइन। तो यहाँ से आप सिंपल लाइन ले लेंगे इस तरीके से, ठीक है। इसका साइज़ आप रख लीजिए, अभी मैं फोर एम एम रख लेता हूँ सिंपल, ठीक है। और इसकी जो लाइन है वन पॉइंट रख लेता हूँ, ठीक है। और इसके टॉप और सेंटर रख लेता हूँ, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखो यहाँ पर इसकी एक ट्रिक्स लग, ट्रिक्स इसमें छिपी हुई है, ठीक है। ट्रिक्स क्या है, आपको इसका जो सेंटर है, इस लाइन का जो सेंटर है वो आपको इस सर्कल के सेंटर पे सेट करना है। किस तरीके से, जब आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो देखेंगे रोटेशन का आपको दिखा रहा होगा। तो आप इसके जो सेंटर पे पॉइंट जो दिख रहा है इसको आप यहाँ पर ले जाएंगे, ठीक है। देखेंगे आप अपने आप इसने सेंटर ले लिया, ठीक है। ये आप जब स्नैपिंग ऑन करते हैं तो इसका यहाँ पर बेनिफिट मिलता है आपको, ठीक है। और सबसे पहले आपको इसको कितने डिग्री पे रोटेट करना है ये आपको सबसे बड़ा चैलेंज है। तो आपको पता है जो सर्कल होता है थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है और हमारे जो मिनट्स हैं वो सिक्सटी मिनट्स है, तो थ्री सिक्सटी डिवाइड होगा सिक्सटी से, ठीक है। आप कैलकुलेटर ऑन कर सकते हैं यहाँ से सिंपल, और यहाँ पे थ्री सिक्सटी डिवाइड बाई सिक्सटी तो आपका सिक्स डिग्री आ जाएगा, ठीक है। आपको सिक्स डिग्री पे रोटेट करना है। अब आपको डिग्री मिल गया है, सिंपल इसे क्लोज करेंगे और सेंटर इसने ध्यान रखेंगे, ये जो सेंटर अपने आप इसने सॉरी ये हमने सेंटर इसका यहाँ पे सेट किया हुआ है। आपको ट्रांसफॉर्मेशन में जाना है, इसका सेकंड वाला रखना है आपने, ठीक है। ये पहले छोड़कर आपको सेकंड रोटेट वाला चूज़ करना है। यहाँ पे सिक्स डिग्री डालना है, यहाँ सिक्सटी कॉपी रहेगी और अप्लाई, सिंपल अप्लाई करेंगे तो देखेंगे आपकी जो लाइन है ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी। और इसके बाद आप क्या करेंगे, जो आवर्स वाले हैं उनकी जो लाइन है वो आप थिक कर देंगे। तो मैं इधर आवर्स वाले चूज़ कर ले, सेलेक्ट कर लेता हूँ सिंपल इस तरीके से, ठीक है। और इसको मैं थ्री पॉइंट रख लेता हूँ, ठीक है। और वन टू थ्री फोर, ये फिफ्थ है आपका, तो कंट्रोल आर प्रेस कर लूँगा, अपने आप वो ले लेगा one two three four, one two three four, One two three four five, ठीक है, one two three four five आप ऐसे चूज़ कर लेंगे। ये आप इसको भी थिक कर लेंगे, one two three four, one two three four fifth, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देखेंगे यहाँ पर जो आवर्स है आपको मिल जाएंगे one two three four, simple ये फिफ्थ हो गया आपका, ठीक है। और इसके बाद देखेंगे आप सुई जो इसकी जो नीडल्स है वो अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी मैं इसकी यही नीडल्स ले रहा हूँ, ठीक है। आप जो मर्जी शेप ले सकते हैं, आप नेट से ले सकते हैं, उसको आप ट्रेस करके बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं ये वाली लाइन ले लेता हूँ सिंपल, और देखेंगे जैसे मैं इसके बीच में रखूँगा अपने आप सेंटर ले लेगा और सिंपल राइट क्लिक करूँगा तो इसकी एक कॉपी हो जाएगी, ठीक है। अब इसमें आप आ, अपने हिसाब से जो काउंटिंग है वो डाल सकते हैं, फॉन्ट आप जो मर्जी चूज़ कर सकते हैं। अभी मैं यही सिलेक्ट कर रहा हूँ, सिंपल यहाँ से आप यहाँ से डाल सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। यहाँ आप three four five six seven eight nine ten eleven, और आ, इसकी जो लाइंस है वो आपको अगर रेड करना चाहते हो तो आप रेड चूज़ कर सकते हैं सिंपल। आ, आपको सबसे पहले वैसे इसकी जो लाइन है उसको रेड करना चाहिए था, मैंने काउंटिंग पे डाल दी है। उससे क्या होगा कि आपको सिलेक्शन करने में थोड़ी मुसीबत आएगी, तो इसलिए मैं सिलेक्शन आसान हो जाए तो इसलिए मैं इनको यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ, ग्रुप, और जो नीडल के साथ ग्रुप कर रहा हूँ। थोड़ी देर के लिए मैं इसे कट कर रहा हूँ सो that इसकी आउटलाइन पे आप कलर डाल सके। तो सिंपल इस तरीके से रेड कर देंगे। मैं कंट्रोल we करूँगा और इसकी अगर आउटलाइन मेरे को नहीं चाहिए तो मैं सिंपल इस तरीके से नहीं नन कर दूंगा। तो देखेंगे आपके सामने जो है वो जो वॉल क्लॉक है वो क्रिएट हो गई है। सो फ्रेंड, इस तरीके से आप वॉल क्लॉक है जो वो आप क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इसमें सबसे बड़ा चैलेंज था कि आप मिनट की लाइन किस तरीके से क्रिएट करेंगे। तो फ्रेंड, ये कुछ ट्रिक्स थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगी और आपके स्किल को और स्ट्रॉन्ग करेगी। सो फ्रेंड, ये वीडियो आपको कैसी लगी अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो ये वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और मेरा चैनल जो सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि मैं जो आने वाली वीडियो है और मेरी जो लाइब्रेरी है वो आप तक पहुँच जाएगी। Thank you.